नमस्कार, मैं हूं Doctor Srikant Mohta, medical gastroenterologist, और मेरा अटैचमेंट है Narayana super speciality hospital Howrah और आर एन टैगोर हॉस्पिटल मुकुंदपुर के साथ। आज मैं आपसे बात करूंगा एक बीमारी के बारे में जिसका नाम है gastric cancer. सुनने में बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है, सबने आप लोगों ने सुना होगा, बट हम लोग आज का पर्पज़ है कि जानना कि why is it so important to know about it, can we do anything कि उसको हम लोग जल्दी पकड़ पाएँ, एंड उसका ट्रीटमेंट के क्या एडवांसेस हैं और करंट स्टेटस क्या है जो आपको पता होने चाहिए ताकि आप डॉक्टर के पास टाइम से पहुंच पाएँ। तो ये gastric cancer अवेयरनेस मंथ है, इसमें हम लोग स्पेशली बात करेंगे कि ये बीमारी कैसे पकड़ें। तो देखिए, प्रॉब्लम ये है कि gastric cancer जब बहुत लेट स्टेज में हो जाता है तो उसको बहुत जल्दी मतलब कोई भी डायग्नोज कर सकता है, मगर उस टाइम तक कई बार लेट हो चुका होता है कि कंप्लीट क्योर मुश्किल होता है। तो शुरुआती Symptoms क्या होते हैं ये मैं आपसे बात करूंगा। पॉसिबल है कि सिंपल इनडाइजेशन, पेट में भारीपन, खाने खाने के बाद उल्टी का फीलिंग, ये सब होने से gastric cancer के अर्ली Symptoms पकड़े जा सकते हैं। और क्या-क्या Symptoms होते हैं? वेट लॉस, खून की उल्टी, काला लैट्रिन होना जिसका मतलब ब्लड आ रहा है मोशन में, ये सब अलार्म Symptoms होने से तो देखिए हम लोग कोई भी डॉक्टर के पास जाते ही हैं। मगर जो मैंने पहले Symptoms बताए जैसे कि इनडाइजेशन, पेट में भारीपन होना, बार बार वॉमिटिंग होना, मैं ये नहीं चाहता कि आप समझें कि ये Symptoms होने से मुझे gastric cancer है। मगर अगर किसी मरीज़ को हाई रिस्क है, जैसे कि उनका एज 50 या 55 से ऊपर है और ये Symptoms पहले उनको नहीं थे और अचानक से शुरू हुए हैं, उनको खाना खाने में तकलीफ़ हो रही हो, तब फिर ज़रूर डॉक्टर को दिखाएं। और अगर उनमें से अलार्म फीचर्स भी हैं जैसे कि वज़न कम होना या काला लैट्रिन होना या फिर खाना खाने के बाद हर बार उल्टी हो जाना, ये सब होना डेफिनेट फीचर्स हैं कि आपको डॉक्टर से जल्द से जल्द मिलना चाहिए। अगर डॉक्टर के पास आप जाएंगे तो वो आपको एग्जामिन करेंगे और हो सकता है आपको कुछ टेस्ट दें। Gastric cancer को पकड़ने का मेन और सबसे इम्पॉर्टेंट टेस्ट है endoscopy. कई पेशेंट्स का क्वेश्चन होता है, सर क्या इसका कोई ऑल्टरनेट है? मगर अगर ये हमारा फर्स्ट सस्पिशन है कि पेशेंट को कोई gastric cancer या स्टमक का कोई प्रॉब्लम हो सकता है, तो endoscopy ही मेन टेस्ट है। इससे घबराएं ना, आजकल के टेक्नोलॉजी में endoscopy एक बहुत ही साधारण टेस्ट हो गया है और इससे बेटर कोई टेस्ट नहीं है जो इस बीमारी को पकड़ सकता है। इसके दो फ़ायदे हैं, एक तो इसको ये अर्ली स्टेज में भी पकड़ सकता है और सेकंड उसी समय हम लोग biopsy, जिसको आप लोग भी जानते हैं कि मांस का टुकड़ा लेना, जिससे हम लोग को डायग्नोसिस कंफर्मेशन होता है, वो भी endoscopy से लिया जा सकता है। हो सकता है इसके आगे कुछ टेस्ट लगे, बट प्राइमरी टेस्ट ये होता है।
अब बात आती है कि किन लोगों में ये ज़्यादा होता है, जिसको बोलते हैं हम लोग किसी बीमारी के risk factors क्या-क्या होते हैं, क्योंकि यही तो पता करना है ना कि किस पेशेंट को या किस आदमी को इससे डरना चाहिए या किसको होने के चांसेस ज़्यादा है। इंडिया में देखा गया है कि जिनका वज़न ज़्यादा है उनका रिस्क फॉर gastric cancer ज़्यादा है। ये वर्ल्ड में भी ये चीज़ें देखी गई नहीं। सेकेंडली, स्मोकिंग। स्मोकिंग एक ऐसी चीज़ है जिससे gastric cancer बढ़ता है, तो इसको बहुत ध्यान में रखना चाहिए कि स्मोकिंग करने से इसका रिस्क बढ़ता है, अल्सर्स का रिस्क बढ़ता है, जो कि आगे जाके कैंसर में बन सकते हैं। एक इन्फेक्शन होता है एच पाइलोरी इन्फेक्शन, वो एक बैक्टीरिया है जो हमारे खाने पीने में घुस सकता है एंड वो बहुत ही कॉमन इन्फेक्शन है इंडियन फूड्स में, बाहर भी है बट इंडिया में बहुत ज़्यादा कॉमन है। That is a known risk factor for gastric cancer. तो इसका ध्यान में रखना चाहिए कि जिनका एच पाइलोरी पॉजिटिव है उसका हो सकता है आपको ट्रीटमेंट चाहिए। मैं नहीं बोल रहा सबको चाहिए, बट अगर वो पॉजिटिव है तो आपको हो सकता है ट्रीटमेंट चाहिए, ये आपको डॉक्टर बताएंगे। एंड लास्टली आज के डेट में इंपॉर्टेंट है ये बताना कि जो हाईली प्रोसेस्ड फूड्स होते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा सॉल्ट रहता है, बहुत ज़्यादा पिकल्ड फूड्स रहते हैं, इनसे भी gastric cancer का रिस्क बढ़ाया जा सकता है। क्या चीज़ से कम हो सकता है? Fresh fruits, seasonal fruits, seasonal vegetables, ये खाने से रिस्क थोड़ा कम हो सकता है। ये सब तो बातें हुई उन चीज़ों के बारे में जिसका हमारे हाथ में कुछ कंट्रोल है, जिसको हम लोग क्योर कर सकते हैं। और कुछ रिस्क फैक्टर होते हैं जिसका मतलब होता है जेनेटिक रिस्क फैक्टर, वो हमारे आपके दोनों के हाथ में नहीं होते, लेकिन वो इम्पॉर्टेंट है। तो अगर जैसे आपके फैमिली में किसी को gastric cancer हुआ हुआ है तो ज़रूर आपको सतर्क रहना चाहिए या फिर चौकन्ने रहना चाहिए कि आपको भी ये फ्यूचर में जाके हो सकता है। तो कोई Symptoms अगर नए हों तो please consult a doctor. Diagnosis हो गया, अब हम लोगों ने बात की कि इसको कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है, तो हमने रिस्क फैक्टर समझे और उन्हीं उन्हीं रिस्क फैक्टर्स को हम लोग अगर मैनेज करें, जैसे कि स्मोकिंग कम करना, फ्रेश चीज़ें खाना, प्रोसेस्ड और प्रिजर्व्ड चीज़ें कम खाना और वेट अपना कंट्रोल में रखना, ये सब चीज़ों को अगर हम लोग कंट्रोल में रखें तो हो सकता है हम लोग gastric cancer का प्रेवलेंस और जो मात्रा है इंडिया में उसको धीरे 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 करके कम कर पाएँ। एंड अगर कोई कारणवश आपको है भी तो इससे प्लीज़ चिंता नहीं करें। देखिए, ट्रीटमेंट ज़रूरी है। आजकल एडवांस हो गए हैं बहुत ट्रीटमेंट्स। इसमें तीन टाइप के ट्रीटमेंट्स होते हैं। पहला जो होता है एंडोस्कोपिक ट्रीटमेंट, ये अभी तक बहुत लोगों को नहीं पता है। जो सबसे early stage of gastric cancer होता है उसको हम लोग सिंपली endoscopy से भी निकाल के हटा सकते हैं और उसके बाद आपको ना surgery चाहिए होगी ना chemotherapy चाहिए होगा। बट ये चीज़ हर पेशेंट के लिए वैलिड नहीं है। आपका कैंसर बहुत ही अर्ली स्टेज में डिटेक्ट होना चाहिए। इसीलिए मैं चाह रहा था कि बताऊं आपको कि किस तरह से हम लोग अर्ली स्टेजेस में पता कर सकते हैं।
बट कोई कारणवश अगर लेट डिटेक्ट हुआ है या थोड़ा एडवांस स्टेज में, तो कॉम्बिनेशन या फिर अकेले chemotherapy and surgery may be required and that is the treatment, but that will be decided by the team of doctors जो आपको देख रहे हैं। सो प्लीज़ मेरी बातें ध्यान में रखिए, जो जो चीज़ें मैंने बोला प्रिवेंट कर सकते हैं उसको प्रिवेंट करिए, हेल्दी खाइए and maybe together we can reduce gastric cancer. Thank you.